कुछ ग्राफ्स दिए हमें और पूछा है in which in which of the graphs the magnitude of acceleration is decreasing, magnitude of acceleration is increasing and going away from the starting point. ऐसा कौन सा ग्राफ है जिसमें particle is going away from the starting point. तो पहले तो देखो मैग्नीट्यूड ऑफ एक्सेलरेशन की बात हो रही है और हमें एक एक्स टी ग्राफ दिया है और बाकी तीन वी टी ग्राफ दिए हैं। तो वी टी ग्राफ का जो स्लोप होता है वो एक्सेलरेशन होता है, तो magnitude of acceleration is magnitude of slope of V T. तो वो देख लेते हैं पहले। अब देखो यहाँ पे स्लोप क्या है, ऐसा है फिर ऐसा है, तो जो मैग्नीट्यूड ऑफ स्लोप है वो पहले ज़्यादा था फिर कम हो गया, तो इसका मतलब मैग्नीट्यूड ऑफ एक्सेलरेशन कम हो गया, ठीक है। यहाँ पे भी देखो स्लोप पहले ज़्यादा था फिर कम हो गया, सो एक्सेलरेशन विल डिक्रीज। यहाँ पे कम था फिर ज़्यादा हो गया, so magnitude of acceleration will increase. So पहले का हो गया बी और सी, जहाँ पे कम हो रहा है एक्सेलरेशन, ठीक है। इसका हो गया डी, यहाँ पे बढ़ रहा है एक्सेलरेशन। अच्छा इसका क्या, यहाँ पे पैराबोला दिया हुआ है, तो एक्स टी जब पैराबोला होता है तो एक्सेलरेशन होता है कांस्टेंट, तो ना इंक्रीज कर रहा है ना डिक्रीज कर रहा है, सो ए तो दोनों में आंसर नहीं होगा। अब इसमें कौन सा है कि, अ, away from the starting point कौन जा रहा है, तो इसमें तो साफ साफ दिख रहा है with time x is increasing, तो ये तो जा ही, जा ही रहा है पॉजिटिव डायरेक्शन में। इसमें देखो जो वेलोसिटी है बाकी तीनों में पॉजिटिव है, तो वेलोसिटी अगर पॉजिटिव है तो इसका मतलब एक्स डायरेक्शन में ही जा रहा है। अब वो धीरे जा रहा है कि तेज जा रहा है उससे हमें मतलब नहीं है, ठीक है। इनफैक्ट यहाँ तो खैर जैसे जैसे आप आगे जा रहे हो तो वेलोसिटी और बढ़ती जा रही है, यहाँ पे वेलोसिटी कम होती जा रही है, लेकिन स्टिल इट इज़ पॉजिटिव। तो अगर पॉजिटिव है तो वो पॉजिटिव एक्स डायरेक्शन में ही ट्रेवल कर रहा है। सो इसलिए in all the cases it is particle is going away from the starting point, ठीक है।